अंकिता जैन की कहानी सुनिए, गुनहगार कौन, vaidehi के स्वर में। आँच अगर तेज हो तो जला देती है और धीमी हो तो बना देती है। न जाने कहाँ ये जुमला सुना था। उस वक्त पता नहीं था कि किसी दिन मैं भी इस दौर से गुजरूंगी। जिस इंसान ने सालों पहले मेरी ज़िंदगी को यह मोड़ दिया था, कल रात फिर उसी इंसान की बदौलत मेरी ज़िंदगी यू टर्न लेकर वापस चल पड़ी है। दोनों ही मर्तबा हम ऐसे हालातों में एक दूसरे के आमने सामने थे जहां न नज़रें मिला सकते थे, न मुस्कुरा सकते थे। पिछले सात सालों से गुजर रही हर बेआबरू रात की तरह कल रात भी मेरे लिए वन स्टैंड नाइट की एक रात थी। किसी लड़के की बैचलर्स पार्टी की मैं खास मेहमान थी। बड़े शहरों में जहां बैचलर्स पार्टी किए बिना लड़के मंडप में नहीं बैठते, वहां मेरी जैसी लड़कियां अनपढ़ होते हुए भी अच्छा कमा लेती हैं। जांघों तक का काला स्कर्ट और आधा सीना दिखाता लाल चटक टॉप पहने मैं होने वाले दूल्हे की गोद में बैठी थी। उसके दोस्त हंसी ठिठोली करके कभी मुझे छेड़ते थे, कभी उसे। सब कुछ ठीक चल रहा था और चलता रहता। फिर एक रात मेरी जेबें भर के बीत जाती, अगर वो सागर ना आता तो। दूल्हा उसका दोस्त निकला, दोनों एक ही कंपनी में काम कर रहे थे। मेरे लिए वह बात कुछ सपने जैसी और कुछ अपच थी कि एक छोटे शहर की एक गंदी बदबूदार तंग गली से निकला लड़का सात सालों में एक बड़ी कंपनी में नौकरी करने लगेगा और एक दिन सीना तान कर सामने खड़ा होगा, जिसकी बदौलत मैं सालों पहले अपना घर, अपने लोग और अपने आप को छोड़ने पर मजबूर हुई। उसकी बदौलत मैं एक गटर से निकलकर दूसरे गटर में पहुंच गई। आज उसके सामने आते ही मैं इतना क्यों घबरा गई? पार्टी ख़त्म होने के बाद जब मैं जाने लगी तो वह मुझे छोड़ने आया। नफरत कह लो या चुभन, लेकिन मैं अकेले में उसका सामना नहीं करना चाहती थी। फिर भी वो आया। पूरी पार्टी के दौरान जब उसने शराब का एक भी ग्लास हाथ में नहीं लिया, तभी मैं समझ गई थी कि मुझसे शिकवे शिकायतें करने के लिए वह होश में रहना चाहता है। तुम यहाँ कैसे? सोसाइटी पार्क में बेंच पर बैठे हमने जब खामोशी से बहुत वक्त गंवा दिया तो उसने खामोशी तोड़ते हुए कहा। मुझे खामोश देखकर उसने अगला सवाल पूछा, तुम तो बाले के साथ, मेरा मतलब है तुम दोनों तो एक दूसरे के साथ आगे भागी थी। कहने में उसे आज भी झिझक महसूस हो रही थी।
कागजी तलाक नहीं हुआ था हमारा। उस लिहाज से तो मैं आज भी उसकी पत्नी ही हूँ, शायद इसलिए। जिसकी किस्मत में मोहब्बत और इज्जत से ज़िंदगी जीना न लिखा हो, उसे ऐसे ही गुजारा करना पड़ता है। बेच गया था वह मुझे यहाँ लाकर। मैं कहना तो यह भी चाहती थी कि तुमने अगर धोखा न दिया होता तो आज मैं सिर्फ तुम्हारी होती। अब देखो ना, जाने किस किसकी हो चुकी हूँ। मैंने तुम्हारे साथ जो किया उसकी टीस आज भी मन में चुभती है सना। लेकिन सच्चाई बाहर आने के बाद मोहल्ले वालों ने मुझे भी वहाँ चैन से नहीं जीने दिया। कुछ लोगों ने तो हिंजड़ों को खबर कर दी कि मुझे अपने साथ ले जाएं। बड़ी मुश्किल से जान बचाकर भागा था, तब से अब तक घर नहीं गया। उसकी आंखों में आज भी वही शर्म है जो उस रात थी। उतनी ही तकलीफ में भीगे हैं आंसू हैं जो उस रात थे। कभी कभी लगता है ये मेरा गुनहगार था भी या नहीं, या शायद हम दोनों को किस्मत ने एक साथ चला। मैं न सिर्फ बाबा से डरता था बल्कि अपनी सच्चाई सामने आने से भी बहुत डरता था, इसलिए तुम्हें पहले कुछ नहीं बता पाया। हो सके तो मुझे माफ़ कर देना। इतना कहकर वह उठकर चला गया, मुझे कुछ कहने का मौका दिए बगैर। मैं कुछ कहना चाहती भी नहीं थी। जाते वक्त मेरे हाथ पर अपना हाथ ज़रूर रखा था और साथ में अपना कार्ड भी। मैं बहुत देर तक उसी बेंच पर बैठी रही। सालों की टीस आज कुछ कम चुभती हुई महसूस हो रही थी। जहाँ से चली थी वापस वहीं पहुँच पाना तो अब संभव नहीं था, लेकिन उसने आज माफ़ी मांगकर कई जख्मों पर मरहम लगाई है। कुछ जख्म अभी भी बाकी हैं, कुछ मेरे भीतर और कुछ भैया के सीने में दफन होंगे। हिम्मत जुटाकर अब उन पर भी मरहम लगाने की कोशिश करनी होगी। भाग भाग कर थक गई हूँ उन सब तकलीफ़ों से। सात साल बीत गए हैं, उनकी ज़िंदगी में तो शायद मेरा वजूद भी ख़त्म हो गया होगा। यदि होगा भी तो कड़वा होगा, तीखा होगा और उन्हें चुभता भी होगा। मुझे उस वजूद की कड़वाहट कम करने की एक कोशिश तो करनी ही चाहिए। यह ख्याल आते ही मैंने घड़ी देखी। रात बीत चुकी है, सूरज उगने में कुछ ही वक्त बाकी है और उस ट्रेन के छूटने में भी जो मुझे उस मंजिल तक ले जाएगी जहां जाने का इरादा मैं आज इतने सालों में पक्का कर पाई हूँ। जानती हूँ मेरी सच्चाई जानकर भैया शायद मुझे मार डालेंगे, फिर भी हिम्मत करके एक दिन के सफ़र के बाद मोहल्ले तक तो पहुँच ही गई हूँ। इसके आगे कदम बढ़े नहीं, इसलिए गली के नुक्कड़ पर बने शिव मंदिर के चबूतरे पर कपड़े से मुंह ढककर बैठी हूँ कि कोई जानने वाला मेरी असलियत न पहचान ले। यह वही शिव मंदिर है जिसमें सालों तक मैंने सावन सोमवार करके मनचाहे वर की ख्वाहिश में व्रत उपवास किए थे।
मिला भी था मनचाहा वर, लेकिन वक्त कहूँ या किस्मत, सागर मिलकर भी मेरी ज़िंदगी का उतना ही बड़ा भरम निकला जितना बड़ा भरम मैंने बचपन से उसके मिलने का पाल रखा था। शहर के गंदे नाले के किनारे बसी मजदूरों की रिश्ती छतों वाली गली में हम दोनों ही सबसे काबिल माने जाते थे। मैं दिखने में सबसे सुंदर और वो पढ़ने में अव्वल। मेरे घर से गली शुरू होती थी और उसके घर पर ख़त्म। फिर भी कभी कभार की मुस्कुराहट के अलावा हमारे बीच कभी बातों का कोई लेन देन नहीं हुआ था। बहुत ही घर घुसू टाइप का लड़का था, ना कोई दोस्त, ना यार और ना महबूबा। हाँ, बस पढ़ने में बहुत होशियार था। अकेला लड़का था मोहल्ले का, जो मोहल्ले के ही एक फट्टी छाप स्कूल को छोड़कर अंग्रेज़ी स्कूल में पढ़ता था। पढ़ने को मैं भी पढ़ सकती थी, लेकिन अम्मा बाबा के गुजर जाने के बाद जब खाने के लाले पड़े तो भैया को लगा कि जो पैसा आता है उसमें से कुछ बचाकर मेरी शादी के लिए जोड़ना ज़्यादा ज़रूरी है, बजाय मुझे पढ़ाने के। पाँचवीं पास करते ही भैया ने मुझे घर के काम सिखाने शुरू कर दिए थे। थोड़े सख्त मिजाज थे, लेकिन मुझे चाहते भी बहुत थे। उनकी सख्ती की एक वजह शायद यह भी रही होगी कि अम्मा बाबा के बाद मैं ही उनका परिवार थी। किसी दिन किसी वजह से मुझे भी न खो दें, इसीलिए मुझे घर में बंद ही रखते थे। उनके बगैर कहीं आने जाने की आज़ादी नहीं थी। सना, आज स्कूल से अकेले क्यों आई? मैं आ रहा था न लेने। सूट सिलाने कोई अच्छी लेडीज़ टेलर नहीं मिली क्या? कि कैसे गंदे सूट बनवाए हैं। तू बहुत दिन से चाट खाने को बोल रही है, आज शाम को ले चलूँगा। सना, सहेलियों के साथ यूँ फालतू बाजार में घूमने का कोई मतलब नहीं। आजकल लड़के बहुत लफंगे हो गए हैं। मोहल्ले के लड़कों से हंसी ठट्ठा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। साले मुंह पे हंसते हैं और पीठ पीछे बातें बनाते हैं। बचपन में तो मुझे भैया की इन बातों में उनका प्यार और परवाह दिखाई देती थी, लेकिन बड़ी होते होते न जाने क्यों ये प्यार और परवाह बेड़ियाँ लगने लगे। शंकर जी से अच्छे वर के साथ साथ मैं भाई की बेड़ियों का तोड़ भी मांगने लगी, जो एक दिन खुद भैया ने मुझे लाकर दे दिया, सागर से मेरी शादी तय करके। मोहल्ले के आखिरी छोर पर रहने वाले इस लड़के से मेरी कभी आमने सामने बात तो नहीं हुई थी, लेकिन क्योंकि हम दोनों ही मोहल्ले में सबसे काबिल थे, इसलिए हमारा जोड़ तो बनता था। भले ऐसा सिर्फ उसके घर वालों को लगता था। फिर उसका घर, उसके घर वाले मोहल्ले वालों से थोड़े ही अलग थे। उसका बाप भी था तो मजदूर ही, लेकिन उनके घर के हालात उतने ही पैसों में हमसे बेहतर कैसे हैं कि मैं अक्सर भैया की गालियों में, उनके दोस्तों के साथ होती बातों में सुनती थी। भैया के किसी दोस्त ने मेरी और सागर की शादी का प्रस्ताव सागर के घर वालों के सामने रखा था।
उस वक्त सागर डिग्री कॉलेज से बीएससी कर रहा था। जाने क्या सोचकर उसके घर वालों ने मेरे लिए हाँ की थी, वरना मुझे तो उम्मीद ही नहीं थी कि इतने पढ़े लिखे लड़के के लिए वो उसी मोहल्ले की एक अनपढ़ लड़की चुनेंगे। सुंदर हुई तो क्या हुआ? सागर क्या चाहता था यह जानने पूछने का मौका दिए बिना बड़ी धूमधाम से हमारी शादी की गई। मेरी पढ़ाई में कटौती कर करके भैया ने जो पैसे बचाए थे उससे मेरे लिए ग्यारह साड़ियाँ और एक चांदी का सोना चढ़ा सेट भी बनवाया था। पूरा सोने का भी बनवा देते शायद, अगर सागर को मोटरसाइकिल और उसकी आगे की पढ़ाई के लिए नगद रुपया न देना होता। शादी के दिन मुझे कुछ कुछ याद और समझ आ गया था उन लोगों ने अपने बेटे के लिए मुझे क्यों चुना। और शादी की रात मेरी आंखों से सारे पर्दे हट गए। रसोई से सटे हुए कमरे में, जिसे गेंदे के फूलों से सजाया गया था, मैं बिस्तर पर बैठी थी, लाल रंग का लहंगा पहने, जिसे मैंने मोहल्ले की एक पार्लर वाली से किराए पर लिया था। मैं उस इंसान का इंतज़ार कर रही थी जिससे मैंने अब तक बात भले न की हो, या यूं कहूँ कि भैया ने न करने दी हो, लेकिन कनखियों से देखा हर रोज़ है। अपने मोहल्ले के साथ साथ जो अगल बगल के मोहल्लों में भी सबसे ज़्यादा पढ़ा और सुंदर हो, जिसके चर्चे मोहल्ले की हर लड़की करती हो, उसकी बीवी बनकर मैं उसके बिस्तर पर खुद को उसे सौंपने के इंतज़ार में बैठी थी। पलंग से सटे हुए स्टूल पर दूध का ग्लास रखा था। छप्पर वाली छत से लटका पंखा जितनी तेजी से चल रहा था, उतनी ही तेजी से झाएं झाएं की आवाज़ भी कर रहा था। अच्छा है रात को कोई आवाज़ बाहर नहीं जाएगी। इस ख्याल पर मैं अंदर ही अंदर मुस्कुराई, फिर शर्माई और अपने लहंगे का घेर ठीक करने लगी। जब इंतज़ार के बाद मेरी पलकें थकने लगीं तब वो आया। मैंने फिर सतर्क होकर अपना लहंगा और घूंघट ठीक किया। उसने भी कपड़े नहीं बदले थे, किराए की शेरवानी पहनकर घूम रहा था। कहीं दाग लग जाता तो पैसे कटते। लड़कों को कपड़े संभालने की अक्ल तो होती नहीं। मैं अपने ही ख्यालों पर मुस्कुराई। मुझे मुस्कुराता देख वो झिझक गया था। फिर पलंग के किनारे पर बैठकर उसने वो बात कही थी, वो बात जिसने ना सिर्फ मुझे अपनी किस्मत को कोसने के लिए मजबूर किया, बल्कि कुछ पलों के लिए बेहोश कर दिया था। क्या कोई और नहीं मिला था उसे मश्क के सितम के लिए जो उसने सुहागरात के दिन ही जहर के बुझे तीर मुझ पर फेंक मारे थे? ये कहकर, देखो सना, हमारी शादी तो हो गई, लेकिन मैं तुमसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ। घर वालों ने शादी से पहले तुमसे खुलकर बात करने का मौका ही नहीं दिया, वरना मैं तुम्हें पहले ही बता देता कि मैं मैं तुम्हें पति होने का सुख नहीं दे पाऊंगा।
लफ्ज़ों की गरम गरम चोटें मारकर वो तेज़ कदमों से कमरे से बाहर निकल गया था। दरारों और छेदों से भरा लकड़ी का दरवाज़ा उसके जाने के बाद कुछ देर तक चर्र चूं करके हिलता रहा था। पूरी रात बदहाली के हाल में पड़ी रही मैं किसी से कुछ न कह सुन पाने की हालत में नहीं थी। बहुत करीबी और चतुराई से छली गई थी। समझ आ रहा था कि वह घर घुस्सू क्यों था। मोहल्ले में उसके परिवार के साथ किसी का मेलजोल क्यों नहीं था। अगली सुबह जब काली रात के बीच जाने का होश आया तो उसी लहंगे में उजड़ी हालत लेकर मैं भैया के दरवाजे पर खड़ी हो गई। फिर वही हुआ जो लोअर ग्रेड के मोहल्लों में होता है। थोड़ी चिल्ली चोट, थोड़ा मार पीट, थोड़ा धोखाधड़ी का आरोप और आखिर में मुझे समझा बुझाकर ससुराल वापस भेज दिया गया। भैया का कहना था कि लड़के ने मेरे साथ कुछ नहीं किया, ये कौन यकीन करेगा, जबकि मैं उसके साथ एक रात गुजार चुकी हूँ। इसके आगे जो वे नहीं कह पाए थे वो मैं खुद ही समझ गई थी कि मैं किसी और का जूठा कोई आसानी से नहीं खाता। फिर हम तो गरीब थे, हमारा जूठा कौन खाता। पढ़ी लिखी तो थी नहीं जो कहीं नौकरी करके पेट पालती। भाई भी कब तक मेरा बोझ उठाते। नतीजतन अपने माथे से जूठे का दाग मिटाने के लिए मुझे दूसरों के घर जूठे बर्तन साफ करके अपना पेट तब तक पालना पड़ता जब तक मुझे स्वीकारने वाला कोई और न मिल जाता। इसलिए मेरी बेहतरी इसी में है कि मैं उसी घर वापस चली जाऊं। शारीरिक सुख में क्या रखा है, बाकी लड़का पढ़ा लिखा है, अच्छा कमाएगा और खूब ऐश करवाएगा। ये बातें मेरे जहन के साथ साथ कुछ दिनों में मोहल्ले वालों की जुबान पर भी थीं। मोहल्ले की पंचायत भी बैठी थी, लेकिन नतीजा कुछ नहीं निकला। मुझे वापस उसके घर भेज दिया गया। मेरे लिए वह घर उस काली जेल की तरह था जिसमें रहकर मुझे अपनी ज़िंदगी के साल गुजारने थे, जहां मुझे पता था कि ताउम्र मुझे स्त्रीत्व का सुख नहीं मिलेगा, मिलेगी तो बस अपनी तन्हा राजधानी में अकेले राज करने की सज़ा। आदमी होती तो कहीं बाहर जाकर अपने होने का सुख भोग आती, लेकिन औरत थी, ऐसा करने की सोच भी मेरे और मेरे घर वालों के मुख पर कालिक पोत देता। बहुत महीनों की जद्दोजहद के बाद वही हुआ जो शायद ऐसे हालात में सबके साथ होता है, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर। वह दूसरे मोहल्ले का लड़का था बाले। वही वह वक्त था जब खुद को जला देने वाली आग पर मैंने अपने कदम बढ़ाए थे, उसके साथ घर से भागकर। भागी तो यह सोचकर थी कि किसी दूसरे शहर में जाकर फिर से अपना आशियाना बनाऊंगी, लेकिन होश आया तो खुद को दलालों के बीच पाया। तब से लेकर आज तक अपनी दलाली कर रही हूँ। पहले जोर ज़बरदस्ती से की, फिर उसे गरीबी और मजबूरी का नाम देकर कबूल कर लिया।
शायद हमेशा इसी नकली लिबास में लिपटी रहती। अगर कल रात सागर से मुलाकात न हुई होती और मन में एक बार फिर भाई से मिलने की, अपने घर वापस लौट जाने की, इस दलदल से बाहर निकल जाने की ख्वाहिश न जगी होती। शिव मंदिर के पुजारी ने तीसरी बार आकर पूछा, कोई परेशानी है बेटी? तो मैं समझ गई कि अब मैं कुछ देर और यहाँ बैठकर अतीत के पन्ने नहीं पलट पाऊंगी। अब घर की तरफ कदम बढ़ाने ही होंगे। जाकर देखना होगा कि मेरा भाई सात साल बाद अपनी बहन को गले लगाता है या धक्के देकर घर से निकाल देता है। घर पास आते आते मेरे मन की घबराहट बढ़ने लगी। पता नहीं भैया कैसे मिलेंगे, मिलेंगे भी या नहीं। देखते ही दरवाज़ा बंद कर दिया तो न जाने कितने ही सवालों के साथ मैं धीमे कदमों से घर के दरवाजे पर खड़ी हो गई। सात साल पहले जिस दरवाजे ने मुझे अकेला कर दिया था, उसी दरवाजे पर फिर अपनी किस्मत आजमाने आई हूँ, रिश्ते ढूंढने आई हूँ। सात सालों में बहुत कुछ बदल गया है। गंदे नाले का मुंह बंद हो गया है, घर की मरम्मत हो गई है, दरारों से भरे दरवाजे अब कत्थई रंग से चमक रहे हैं। घर की बाहरी दीवारें बता रही हैं कि हालात अब पहले से नहीं हैं। अब गरीबों के बादलों की रंगत बदल गई है। एक बार लगा कि कदम मोड़ दूं, वापस चली जाऊं, ना अपनाया तो फिर उसी दलदल में जाते हुए मौत आ जाएगी। फिर लगा कि खून के रिश्ते इतनी जल्दी फीके नहीं पड़ते, वे मुझे ज़रूर अपनाएंगे, मेरी तकलीफ़ों को सहलाएंगे और बीते सालों में जो घाव मुझे लगे हैं उन पर मरहम ज़रूर लगाएंगे। यही सोचकर दरवाज़ा खटखटा दिया। जी कहिए। उम्मीद भाई की थी, लेकिन अंदर से किसी औरत ने दरवाज़ा खोला। देखकर अंदाज़ा हुआ कि शायद भाई ने शादी कर ली है। जी वो राम भैया, मैंने झिझकते हुए पूछा। तुम शायद सना हो, उस महिला ने मुझसे कहा। फिर मेरी आश्चर्य से भरी निगाहों को देखकर खुद ही आगे बोली, मैं तुम्हारी भाभी हूँ, आओ आओ अंदर आओ। हजारों सवाल और तेज धड़कते दिल के साथ मैंने अपने घर में कदम रखा। वह घर जिसकी मिट्टी की दीवारों और टपकती छत से कभी हमारे बेजार हालात दिखते थे, अब पक्की दीवारों और कंक्रीट की छत से अपने बदले हालात बयान कर रहा था। कभी जहां एक ही टेबल फैन की हवा लगती थी तो कभी भैया की तरफ और कभी मेरी तरफ घूमती थी, आज वहाँ हर कमरे में कूलर लगा था। पत्थर की अलमारियों में प्लास्टिक रेगजीन बिछ गई थी और उसमें भैया भाभी की शादी की तस्वीरें लगी हैं। तार वाली कुर्सियों की जगह अब तीन कुर्सी वाले सोफे ने ले ली है। ये सब भाभी के साथ दहेज में आया है या भैया की मेहनत है, मालूम नहीं, लेकिन अपने फटे हालात का एक मुकम्मल मुकाम देखकर बहुत खुशी हुई। बस तकलीफ इस बात की थी कि भैया की शादी में मैं मौजूद नहीं थी। माँ बाप के बाद जब सिर्फ भाई ही सरपरस्त हो तो लगता है कि उससे जुड़ी हर खुशी हर गम में शामिल हो। मैंने ये हक खुद ही गंवाया था। वक्त हर घाव को भर देता है, इसका एहसास मुझे भाभी की बातों से हुआ। भैया की नाराज़गी शायद अब कम हुई होगी, तभी तो भाभी मेरे बारे में जानती हैं। वो मुझे देखते ही पहचान गईं, मुझसे हंसकर बात की, घर में बुलाया। अगर भैया मुझसे नाराज़ होते तो भाभी को मेरे बारे में कभी न बताते, कह देते कि मैं जिंदा ही नहीं हूँ। घर के बदले रूप का मुआयना करते वक्त मेरी नज़रें भैया को भी ढूंढ रही थी। भीतर के कमरे से निकलकर कब वे मेरे सामने आ जाएंगे, कैसे उनका सामना करूंगी, यही सोचते सोचते कदम अंदर की तरफ बढ़ गए। इतना कुछ बदलने के बाद भी घर में बहुत कुछ नहीं बदला था। भीतर के कमरे में जहां पहले एक लोहे का पलंग और एक पुराना ब्लैक एंड वाइट टीवी रखा रहता था, वहां भैया का डबल बेड और नया कलर टीवी आ गया है। हाँ, चौक में कैरम अब भी वैसा ही रखा है। गोटियां भी आधी गड्ढों में और आधी बोर्ड पर फैली हुई हैं। कितना गुस्सा करती थी मैं इस बात के लिए भैया से कि गोटियां डिब्बे में भर कर रखा करिए। उन्होंने मुझ पर घर से बाहर की पाबंदियां ज़रूर लगा रखी थी, लेकिन घर के भीतर कभी ताश तो कभी कैरम खेलकर वे मेरे साथ समय ज़रूर बिताते थे। ये कैरम भी बाबा के ज़माने का है। कमरे के खाली कोनों में पड़े टूटे सामान की जगह अब करीने से सजे हुए फ्लावर पॉट इतरा रहे हैं। गरीब की खोली अब मध्यम वर्गीय घर बन गई है। वे अब अब भी कभी कभी तुम्हारी पसंद की मिस्सी रोटी और मिर्ची लूंजी बनाते हैं, कभी मुझे नहीं बनाने देते। मुझे रसोई में बचपन की बिखरी यादों को समेटते देखा तो भाभी ने कहा, वक्त की बदहाली में जब हमारे पास महंगी दाल और सब्जी खरीदने के पैसे नहीं हुआ करते थे, तब भैया चक्की से बचा हुआ आटा बेसन मिलाकर खरीद लाते थे और सिर्फ मिर्च की लूंजी बनाकर हम दोनों अपना पेट भर लेते थे। मेरी आंखों के कोने नम होने लगे हैं। भाभी से बातें करने का और मन नहीं है, बस भैया से मिलने की बेचैनी है। खाना खाकर सोफे पर ही सिरहाने तकिया रखकर लेट गई। ख्यालों में भैया की छवि बनाने लगी। कैसे दिखते होंगे अब? अब भी वैसी ही घनी दाढ़ी मूछ रखते होंगे या भाभी के कहने पर चिकने हो गए होंगे? जब मैं यहाँ थी तब भैया अक्सर कहते थे, माँ बाप होते तो मैं एक बार अपनी किस्मत आजमाने मुंबई ज़रूर जाता। वे जब कहते थे तब मैं हंस देती थी, फिर खुद भी वही सोचती थी कि छः फुट लंबा सांवला बांका सजीला किसी हीरो से कम तो नहीं लगता।
अब पता नहीं सैंतीस की उम्र में शायद उनके आगे के बालों में कुछ सफ़ेदी चमक आई हो। मुझे यकीन है कि उन्होंने अपनी सफ़ेदी रंग ली होगी। उन्हें बूढ़ा दिखना कतई पसंद नहीं था। उनकी आंखों में अब भी उतना ही रौब और आवाज़ में उतना ही दबदबा होगा जिससे मैं थर-थर कांपती थी। हो सकता है भाभी के आने के बाद उनके मिजाज में कुछ नरमाई आई हो। माँ बाबा होते तो न हमारा घर जर्जर होता, न ही शक्ल सूरत ऐसी होती जिसे देखकर कोई कहता कि हम गरीबों की इस बस्ती से हैं। मैं खुश हूँ कि अब भैया ने हालात को काबू करना सीख लिया है। ये अब यहाँ क्या लेने आई है? इसे लगता है जो धंधा ये वहाँ कर रही है वह यहाँ किसी से छुपा होगा। मेरा बस चले मैं इसे जान से। आहिस्ता बोलिए। भाभी उन्हें समझा रही थी, शायद औरत होने के नाते। मैं सोफे पर भैया के बारे में सोचते सोचते कब सोई, उसी बीच भैया भी दबे कदम कब घर में घुसे पता नहीं चला। आंख खुली तो वे शब्द कानों में पड़ रहे हैं जिन जिनकी उम्मीद तो थी, लेकिन मन स्वीकार नहीं कर रहा था। जाने ऐसी क्या आग लगी थी बदन में कि एक अच्छा भला इंसान छोड़कर धंधा करने लगी। अब देख वो शहर में पचास हजार महीना कमा रहा है। कहीं तो ये बातें भैया ने पहले भी कई बार होंगी या सोची होंगी, लेकिन मेरी मौजूदगी में शायद अपने अंदर के ज्वालामुखी को फटने से आज रोकना नहीं चाहते हैं। मैं चाह रही थी कि अंदर जाऊं, उनसे बातें करूं, उन्हें सब बताऊं कि ऐसा मैंने नहीं चाहा था, बस किस्मत ने करवा दिया। उनके गले लगकर रोऊं, उन्हें अपने गले लगकर रोने दूं और हम दोनों मिलकर अपने अंदर दबे गुबार को जो सालों से दबा है आज निकल जाने दें। मैं उठती उससे पहले ही भैया कमरे से बाहर निकले। मैं आंखें मूंदे पड़ी रही। उन्होंने पुरजोर दहाड़ते हुए कहा, हमें अपनी नस्लें इसके नाम के साथ जोड़कर बर्बाद नहीं करनी। कह देना इससे कि जिस गटर से आई है उसी में वापस लौट जाए। शब्द खत्म होने के बाद घर का दरवाज़ा जोर से बंद हुआ और भैया के साथ उम्मीद भी ओझल हो गई। सिराने रखा तकिया अब तक मेरे आंसुओं से भीग चुका है। मैंने अपना बैग उठाया और फिर से मुंह पर कपड़ा बांधकर घर से निकल गई। भाभी ने न रुकने को कहा न चले जाने को। मेरे अरमानों का जर्जर मकान जिस पर मरम्मत करके मैंने बड़ी चतुराई से नया किया था, एक बार फिर ढह गया। मैं बिखर कर जहर खाकर मरने का मन बनाकर घर से निकल गई। किसी मेडिकल स्टोर पहुंचती उससे पहले मोबाइल बजा। सागर का फ़ोन था। उसके कार्ड से मैंने उसका नंबर सेव कर लिया था, लेकिन मैंने तो उसे अपना नंबर दिया ही नहीं था। मैंने फ़ोन काट दिया। अब मरने से पहले क्या शिकवे शिकायत करूंगी। फ़ोन काटते ही फिर बजा। इस बार मैसेज था सागर का। पढ़ने लगी तो कदम डगमगा गए। सना, मैं तुम्हारा गुनहगार हूँ।
तुम्हें जिस गर्त में मेरी वजह से जाना पड़ा उसका प्रायश्चित करना चाहता हूँ। एक मौका दोगी मुझसे शादी करके? चलते चलते मैं लड़खड़ाकर वहीं बैठ गई। देखा फिर शिव मंदिर के चबूतरे पर हूँ। मन भारी है और शरीर का बोझ उठाने के लिए पैर राजी नहीं है। चाहती थी कि सीता मैया की तरह यहीं धरती फटे और मैं उसमें समा जाऊं, लेकिन मुझे मेरे राम ने पुकार लिया था। अब मेरी एक हाँ हम दोनों को ही इज्जत भरी जिंदगी लौटा सकती है। वो इज्जत जिसके मायने सिर्फ तभी तक हैं जब तक हम घर की दहलीज नहीं लांघते और दुनिया के सामने अपने असल रूप को छुपाने में कामयाब रहते हैं। कहानी सुनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको यह कहानी अच्छी लगी हो तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें।